सो गाइस, जैसे कि तुम बैकग्राउंड में देख सकते हो, अभी मेरी यहाँ पर कोई भी माउस प्रॉब्लम फिर कोई भी स्टक नहीं हो रहा है माउस। तो अगर तुम लोग यार अभी नए पीसी प्लेयर हो या फिर अगर पीसी में खेलो BGMI को, तो तुम लोग को एक प्रॉब्लम देखने को मिली होगी कि तुम्हारा जो माउस है अगर तुम लेफ्ट राइट उसको रोटेट कर रहे हो तो वहाँ पर थोड़ा सा एक जेटर हो रहा है, ठीक है, माउस का हल्का सा स्टक हो रहा है माउस, फिर और एक्सेलेरेशन बढ़ जा रहा है, माउस की स्पीड बढ़ जा रही है, बहुत मतलब स्पीड हाई हो जा रही है, सेंसिटिविटी इंक्रीज हो जा रही है। सो इस वीडियो में तुमको इसका कंप्लीट सोल्यूशन बताऊंगा, कंप्लीट फिक्स बताऊंगा कैसे तुम लोग इसको फिक्स कर सकते हो। सो वीडियो गाइस बहुत मज़ेदार होने वाली है, जिनके भी ये प्रॉब्लम आ रही है एंड तक ज़रूर देखना। और ये मैं MSI 5 में बताऊंगा, अगर तुम ऐसे जो लोग भी BlueStacks 5 में खेल लो तो तुम लोग के लिए भी सेम स्टेप है, तुम लोग भी यही कर सकते हो अगर तुम्हारे BlueStacks 5 में ये प्रॉब्लम आ रही है तो। अगर जिनके नहीं आ रही भाई इंजॉय करो, बाकी जिनके भी प्रॉब्लम आ रही है गाइस एंड तक देखना वीडियो को। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यार जिन्होंने Subscribe नहीं किया प्लीज़ गाइस Subscribe कर देना और साथ में जो बेल आइकन है उसको ऑल पे सेट कर देना। अभी यहाँ पर तुम लोग को BGMI की सेटिंग वीडियोस देखने को मिलती रहेगी, सो प्लीज़ Subscribe करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। और अगर वीडियो से थोड़ी भी हेल्प होती है तो प्लीज़ वीडियो को भी Like कर देना। सो अभी चलते हैं अपने सेटिंग्स पे। सो गाइस ये वाली वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने मेरी की मैपिंग वाली वीडियो नहीं देखी है सो सबसे पहले वो देख लेना। उसमें मैंने तुमको बेस्ट की मैपिंग और बेस्ट कंट्रोल्स वगैरह की मतलब सब बताया हुआ है, तो सबसे पहले वो वाली वीडियो देख लेना, उसके बाद तुम इसको देख सकते हो, या फिर पहले इसको देख लेना उसके बाद उसको देख लेना आराम से, मतलब ठीक है, ताकि उसमें तुमको कोई भी जो की मैपिंग में जो भी प्रॉब्लम है वो यहाँ पर फेस करने को ना मिले। सो गाइस सबसे पहले तुम लोग को यहाँ पर जो कंट्रोल का ऑप्शन मिलता है की मैपिंग पर, इस पर आना है। और यहाँ पर जो स्कीम्स होती है ना, इस पर अगर देखोगे तुम लोग को चार ऑप्शन दे, देखने को मिलते हैं, टेन एटी पी, टू के और सेवन ट्वेंटी पी और स्मार्ट का। अब गाइस यहाँ पर बहुत से यूट्यूबर, अगर तुमने वीडियो देखी होगी तो बहुत से यूट्यूबर्स तुमको बोलते हैं कि सेवन ट्वेंटी पी पे रखना है, क्योंकि सेवन ट्वेंटी पी पे तुम्हारा यहाँ पर जो डिस्प्ले का रेजोल्यूशन होता है वो सेवन ट्वेंटी पी होता है। अब गाइस इससे और उसका कोई भी यहाँ पर मतलब वास्ता नहीं है, क्योंकि यार देखो ये जो की मैपिंग वाली स्कीम है ना, ये तुम्हारे जो लैपटॉप है कंप्यूटर है उसकी डिस्प्ले पे डिपेंड करती है, ना कि तुम्हारा ये एमुलेटर वाली इस पर। अब देखो यार मैंने यहाँ पर सेवन ट्वेंटी पी इसलिए रखा है क्योंकि यहाँ पर जितना कम तुम रेजोल्यूशन रखोगे उतना तुम्हारा यहाँ पर लैग कम होगा, ठीक है, ये तुम याद रखना। तो जितना तुम कम यहाँ पर रेजोल्यूशन रखते हो उतना लैग कम होता है। अगर तुम इसको हाई रखोगे तो तुम्हारा लैग थोड़ा सा उतना ज़्यादा होगा, एफ पी एस तुमको बहुत कम मिलेंगे। तो ये यहाँ पर ये प्रॉब्लम रहती है। बाकी तुम लोग को भाई ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, सेवन ट्वेंटी पी है तो सेवन ट्वेंटी पी रखना। मैं तुमको बताता हूँ कैसे चेक करना है तुम लोग को। तो सबसे पहले सर्च बार में यहाँ पर सर्च करना है डिस्प्ले सेटिंग, ठीक है, डिस्प्ले सेटिंग सर्च करना, तो यहाँ पर तुम लोग को इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर जाने के बाद गाइस नीचे स्क्रॉल करना है थोड़ी देर, तो यहाँ पर तुम लोग को रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो क्लियरली मेरा nineteen twenty ten eighty P वाला है रिकमेंडेड। अब यहाँ पर तुम्हारा जो भी रिकमेंड होगा, जैसे सेवन ट्वेंटी पी है तो सेवन ट्वेंटी पी रखना है, अगर nineteen ten nineteen twenty ten eighty P है तो वो तुम यहाँ पर रख सकते हो, ठीक है, मतलब अगर रिकमेंड है जो, ठीक है, जो रिकमेंड है वही रखना, फालतू चीज़ मत रखना यहाँ पर। तो यहाँ पर मेरा टेन एटी पी वाला रिकमेंड है, तो इसीलिए मैंने अपने जो गेम में है वो टेन एटी पी वाली स्कीम पे खेल रहा हूँ मैं, मतलब टेन एटी पी स्टैंडर्ड पे खेल रहा हूँ। तो तुम्हारा वहाँ पर जो भी अगर सेवन ट्वेंटी पी है तो सेवन ट्वेंटी पी रखना। अगर तुम्हारी सेवन ट्वेंटी पी होने के बाद भी प्रॉब्लम आ रही है तो तुम लोग को ना सिंपली टेन एटी पी रखना है। टेन एटी पी रखने के बाद अगर तुम ये आगे की सेटिंग रखते हो तो तुम्हारा भाई यहाँ पर फिक्स हो जाएगा, ठीक है।
सेवन ट्वेंटी पी पे अगर तुम्हारी प्रॉब्लम आ रही है तो। अब मेरा यहाँ पर सेवन ट्वेंटी पे भाई प्रॉब्लम आ रही है बहुत ज़्यादा, मतलब माउस की, माउस जिटर प्रॉब्लम होती है उसमें, और स्टक होता है माउस, एक्सलेशन होता है। तो यहाँ पर मैं इसको टेन एटी पी पे रखूँगा, ठीक है। रखने के बाद गाइस तुम लोग को यहाँ पर इसकी की मैपिंग पर आना और जो यहाँ पर इस पर राइट क्लिक करना है, जो ये लॉक अनलॉक होता है, और यहाँ पर जो एक्स प्रॉपर्टीज़ होती है ना, इसको तुम लोग को क्या रखना है, देखो फिफ्टी पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। ध्यान से ये चीज़ मतलब नोट कर लो, मतलब रख लेना, फिफ्टी पॉइंट जीरो फाइव रखना है, और जो वाई है इसको रखना है फोर्टी वन पॉइंट फोर्टी सेवन पे। ये दो चीज़ तुम लोग को रख लेनी है। उसके बाद यहाँ पर जो माउस सेंसिटिविटी एक्स होता है, ठीक है, इसको तुम लोग यहाँ पर तुम्हारे जीरो पॉइंट सेवन पे होता है ये जीरो पॉइंट सेवन जीरो, और वाई भी यहाँ पर जीरो पॉइंट सेवन जीरो तुम्हारा डिफ़ॉल्ट होगा पहले से ही। तो तुम लोग को इसको सिंपली यहाँ पर जीरो पॉइंट सिक्स पे एक्स को रखना है और जीरो पॉइंट एट को वाई पे रखना है, मतलब सॉरी जीरो पॉइंट एट यहाँ पर वाई में रखना है। और ट्वीक्स यहाँ पर डिफ़ॉल्ट वन पे रहेगी और एक्सलेशन में ये माउस का सब यहाँ पर फॉल्स रहेगा। बाकी यहाँ पर कुछ नहीं छेड़ना है, जो मैंने तुमको ऊपर बताया ये यही तुम लोग को करना है। अब यहाँ पर वाई तुम लोग बोलोगे वाई ज़्यादा क्यों रखना है, क्योंकि गाइस देखो BGMI में ना अगर तुम फायर करते हो तो तुम्हारा एम ऊपर की ओर जाता है। अब उसको नीचे लाने के लिए तुमको वाई सेंसिटिविटी ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो इसीलिए वाई यहाँ पर ज़्यादा रखना है तुम लोग को। अब अगर तुम्हारा सेवन ट्वेंटी पी पे, अगर टेन एटी पी पे प्रॉब्लम आ रही है तो सेवन ट्वेंटी पे रखना, और जिनके सेवन ट्वेंटी पी पे ये प्रॉब्लम आ रही है तो तुम लोग को टेन एटी पे रख लेना है ध्यान से। अब गाइस ये सबसे मेन चीज़ थी। अगर इसके बावजूद भी अगर तुम्हारी प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुई है तो तुम लोग को अपने कोई भी वेब ब्राउज़र पे आना है, यहाँ पर सर्च करना है मार्क सी माउस फिक्स, ठीक है। अब ये एक माउस फिक्स का जो सॉफ्टवेयर होता है, मतलब रेज एड होते हैं इसमें, और ये बिल्कुल भी सेफ़ है गाइस, बिल्कुल सेफ़ है ये, कोई भी यहाँ पर इसमें थर्ड पार्टी नहीं है। तो तुम लोग को ये सर्च करके पहली वेबसाइट पे क्लिक कर लेना है, ये इसकी पहली जो ऑफिशियल वेबसाइट है। और यहाँ पर कुछ इस तरह का इसका इंटरफेस आएगा, विंडो माउस थिंग्स करके देखने को मिलेगा तुमको। तो यहाँ पर तुम लोग को ना नीचे एक लिंक मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर तुम लोग नीचे आओगे तो तुम लोग को यहाँ पर एक लिंक देखने को मिलती है, और यहाँ पर टू पॉइंट नाइन अभी इसका वर्जन चल रहा है, लेटेस्ट वर्जन जो है इसका। सो इस पर तुम लोग को क्लिक करना है, और बहुत ही एक दो एम बी की फाइल है, एक एम बी की है शायद, तो यहाँ पर तुम्हारा इजीली डाउनलोड हो जाएगा। तो इसको डाउनलोड करने के बाद सीधे इसके फोल्डर पे जाना है। सो गाइस यहाँ पर फोल्डर पे इसके जाने के बाद यहाँ पर तुम्हारा डाउनलोड होगा, उस पर जाना है। अब मैं इसको यहाँ पर सबसे पहले डेस्कटॉप पे ड्रैग कर लेता हूँ समझाने के लिए। सो गाइस यहाँ पर कुछ इस तरह का इसका फोल्डर बन के आ जाएगा, मतलब इसका बन के आ जाएगा। इस पर राइट क्लिक करना है, उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है, ठीक है। अब एक्सट्रैक्ट करने के लिए विनरार होना चाहिए तुम्हारे पीसी में या फिर लैपटॉप में, वो तुम यहाँ पर गूगल से डाउनलोड कर सकते हो। सो इसको एक्सट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पर तुम्हारा एक फोल्डर इसका बन के आ जाएगा। सो इसको एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। सो गाइस यहाँ पर इसको जब तुम एक्सट्रैक्ट करोगे यहाँ पर ये तुम्हारा इसका फोल्डर बन के आ जाएगा। सो इस पर डबल क्लिक करना सिंपली। और गाइस यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो विंडो सेवन, विंडो एट, यहाँ पर विंडो टेन, मतलब अलग अलग तरह के तुमको विंडोज़ देखने को मिल रहे यहाँ पर मिल रहे होंगे फिक्सेस। तो यहाँ पर मेरा विंडो टेन है, मैं तो विंडो टेन पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पर विंडो टेन पे तुम अगर देखोगे तुम लोग को यहाँ पर अलग अलग तरह के परसेंट दिख रहे होंगे, ठीक है, hundred percent, one twenty five percent और वन फिफ्टी परसेंट। तो तुम लोग को ये क्या चीज़ है, ये कैसे पता करना है, तो ये तुम्हारे स्क्रीन स्केल एंड लेआउट होते हैं तुम्हारे डिस्प्ले के। तो यहाँ पर तुमको दोबारा सर्च करना है डिस्प्ले सेटिंग, और यहाँ पर डिस्प्ले सेटिंग सर्च करने के बाद तुम लोग को यहाँ पर स्केल एंड लेआउट के ऑप्शन पे जो एक यहाँ पर देखने को मिलेगा, यहाँ पर मेरा 150 रिकमेंड है, ठीक है। अब यहाँ पर तुम्हारा जितना भी अगर 125 है, 100 है, जो भी तुम्हारा रिकमेंड होता है वो तुमको यहाँ पर रख लेना है। रखने के बाद गाइस तुम लोग को वही फोल्डर पे जाना है। अब फिर यहाँ पर वन मेरा 150 था तो मैं इस पर डबल क्लिक करूँगा, और डबल क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर एक कमांड आएगी, इसको यस करना है सिंपली। यस करने के बाद फिर यहाँ पर इसको यस करना है और फिर यहाँ पर इसको ओके कर लेना है। अब गाइस ये सब करने के बाद तुम्हारी माउस से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स थी तुम्हारे विंडो में, जो भी प्रॉब्लम्स थी माउस से रिलेटेड, वो यहाँ पर सभी फिक्स हो जाएंगी, कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं रहेगी। इसके बाद तुम लोग को अपने पीसी को या फिर अपने लैपटॉप को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट करने के बाद तुम लोग को अपने माउस को एक बार प्लग आउट कर लेना है, ठीक है। प्लग इन होता है जो, उसको प्लग एक बार निकालना है, उसका फिर से दोबारा उसको इंसर्ट करना है, और फिर तुम लोग अपने गेम में आना और तुम्हारी यहाँ पर प्रॉब्लम जो है पहले से दूर हो जाएगी, फिक्स हो जाएगी। अब गाइस जो लोग bluestack 5 में खेलते हो, जिनका bluestack 5 लैग नहीं करता, तो तुम लोग को bluestack 5 का लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड कर लेना है, मतलब उसको अपडेट करना है फुल, तो उसमें तुम्हारी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आएगी। एक सब्सक्राइबर ने मेरे को बोला था, तो bluestack 5 में जो लोग भी खेलते हैं तो उसको अपडेट कर लेना फुल एकदम लेटेस्ट वर्जन पे। सो गाइस ये था इस वीडियो में। आई होप तुम लोग को वीडियो पसंद आएगी। अगर इस वीडियो से थोड़ी भी हेल्प मिली है सो प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर चैनल पे पहली बार हो प्लीज़ Subscribe करके बेल आइकन कॉल पे सेट कर देना, और वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना। सो मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए thanks for watching, peace out.